हेलो एवरीवन, जय Hind, good morning, welcome you all to mission competition. मैं राहुल आप सभी का स्वागत करता हूं। सो, दोस्तों देखिए, यहाँ पे हमारे पास Khan global GS research centre का जो है 69 bpsc का Practice set आ चुका है और ये Practice set नंबर फर्स्ट है। ये देखिए 14 मई को ये पेपर हुआ था। कब हुआ था? 14 मई को ये टेस्ट लिया गया था ऑफलाइन सेंटर्स में। तो हमारे पास ये Practice set आ गया है। जैसे जैसे इसका Practice set हमारे पास आएगा आप लोगों को अवेलेबल करवा दिया जाएगा। दूसरी बात देखिए, हमारा एक प्रॉपर पेड ग्रुप बना दिया गया है 69 bpsc को लेके Paid Practice set का। यहाँ पे सिर्फ आपको Practice set मिलेगा, ठीक है, Paid Practice set ग्रुप। इसमें जो है जितने भी आपके पेड कोचिंग्स होते हैं, जैसे astha, परफेक्शन, drishti जो भी है, खान जीएस, इन सब का जो पेड वाला जो होता है ऑफलाइन में टेस्ट, तो वो सारा Practice set यहाँ पे आपको दिया जाएगा। प्राइस सिर्फ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ रखा गया है और यहाँ पे वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करके वन टाइम पेमेंट आप इस ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। और इस पेमेंट के बाद आपको 69 BPSC Prelims तक जो भी Practice set आएंगे बाजार में और हमारे पास जो जो अवेलेबल हो जाएगा सब वहाँ पे आपको प्रोवाइड करवा दिया जाएगा विथ आंसर एक्सप्लेनेशन, ठीक है। तो ये भी जो है पेड वाले में ही प्रोवाइड करवाया जाएगा। Nine seven zero eight three five double one nine four इस नंबर के ऊपर आप लोग whatsapp करिए, स्क्रीनशॉट भेजिएगा पेमेंट करने के बाद, है ना, आपको ऐड कर लिया जाएगा टेलीग्राम ग्रुप में। चलिए बिना देरी के हम लोग फटाफट से इस टेस्ट को यह स्टार्ट करते हैं। पहला टेस्ट है ये हमारा और यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे प्रॉपर इन्होंने कैलेंडर दिया हुआ है। पहला टेस्ट 14 मई को हुआ है, दूसरा टेस्ट 21 मई को हुआ है, तीसरा 28 मई को होने वाला है, ठीक है। तो दूसरा टेस्ट इंडियन पॉलिटी का था, ये भी आपको कल परसों में ये भी मैं करवा कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग सबसे अच्छा है पेड हमारा जो टेस्ट ग्रुप रहेगा उसमें ऐड हो जाइए, वहाँ पे आपको सब मिलता रहेगा। चलिए यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है सवाल। देखिए हिंदी में ही मैं करवाऊंगा, आपको बाइलिंगुअल मिलेगा ये सारा जो है, ठीक है, लेकिन मैं हिंदी में करवाऊंगा क्योंकि हमारे व्यूअर्स ज़्यादा जो हैं वो हिंदी माध्यम वाले हैं, ठीक है। चलिए पहला सवाल हमारा है, आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार बाईस तेईस के अनुसार बिहार में प्रति व्यक्ति बिजली खपत कितनी है? तो बिहार प्रति व्यक्ति बिजली खपत जो है देखिए तीन सौ उनतीस किलोवाट आवर है, ठीक है। तो हमारा ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ये दो हज़ार बाईस तेईस का सर्वेक्षण के हिसाब से बात की गई है। नंबर दो देखिएगा, ना नासरीगंज जल विद्युत परियोजना बिहार के किस जिले में स्थित है? नासरीगंज जल विद्युत परियोजना, ये भैया नासरीगंज जल विद्युत परियोजना जो है ये देखिए रोहतास में है। कहाँ है? रोहतास में, ठीक है। तो ऑप्शन में है ये नहीं है, तो हमारा ई हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं। आगे बढ़ते हैं, नंबर तीन देखिएगा, बिहार में मोमीन कांग्रेस की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस में किसने की थी? तो मोमीन कांग्रेस की स्थापना बिहार में अगर हम बात कर लें, देखिएगा, है ना, कौन किया था मोमीन कांग्रेस लीग की स्थापना, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा अब्दुल अंसारी ने करी थी। मुस्लिम लीग के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए 1938 में अब्दुल कंट्यूम अंसारी इनका पूरा नाम है, इन्होंने ही मोमीन लीग की स्थापना करी थी, ठीक है, कांग्रेस की स्थापना।
फ्रेंड्स, अनअकैडमी आपके लिए बेहतरीन ऑफर लेके आया है। 20% फ्लैट ऑफ दिया जा रहा है, चाहे आप 69 bpsc की तैयारी कर रहे हो तो, दरोगा की तैयारी कर रहे हो तो, या BPSC सेवन फेज टीचर वाली जो वैकेंसी आने वाली है उसकी तैयारी कर रहे हो, किसी की भी तैयारी कर रहे हो, आपको यहाँ पे फ्लैट 20% का ऑफ दिया जाएगा। कोड एक बार देख लीजिए, RKG11, ये कोड आपको यूज करना होगा, उसके बाद आपको ये ऑफ मिलेगा। दूसरी बात, यहाँ पे एक साल का अगर आप सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं उसके ऊपर 6 मंथ एक्स्ट्रा वैलिडिटी के साथ आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा, यानी कि डेढ़ साल का सब्सक्रिप्शन रहेगा एक साल के प्राइस में। ये देखिए सेवन थाउजेंड ट्रिपल नाइन के अंदर में आपको ये मिल जाएगा। इसका फायदा ये रहेगा कि आप स्टोर पर जितनी बैचेस हैं इंडिविजुअल सबका एक्सेस कर पाएंगे। 22 से 26 मई तक ये ऑफर आपके लिए वैलिड है, तो इसका भरपूर आप लोग लाभ उठाइए। और ध्यान रखिएगा, यहाँ पे देखिए बिहार स्टेट यानी एस्टेट वाला जो बैच है हमारा लाइव हो चुका है अनअकैडमी ऊपर में। मैं आपको यहाँ पे दिख रहा हूँ, मैं इसमें आपको पढ़ाऊंगा पॉलिटी, तो आप पॉलिटी की कोर्स कर सकते हैं। भूलिएगा नहीं, RKG11 ये रेफरल कोड आपको यूज करना होगा टू ग्रैब दिस. और अगर आप लोग 26 तारीख से पहले अगर लेते हैं तो एक हज़ार उनचालीस में ये कोर्स आपको मिल जाएगा। उसके बाद अगर लेंगे तो 1299 में आपको ये कोर्स पड़ेगा। और अगर अमीन वगैरह की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी कोर्सेज अवेलेबल है, देख सकते हैं, ले सकते हैं। एंड सिमिलरली अगर हम बात करें, देखिए अगर आप bpsc की तैयारी कर रहे हैं तो bpsc के लिए भी यहाँ पे बैचेस आपको अवेलेबल मिल जाएंगी सिर्फ 1199 के अंदर में। कोड जरूर यूज करिएगा RKG11, और इस कोड को यूज करने के बाद अभी आपको 20% का फ्लैट ऑफ मिलेगा। तो 26 मई से पहले इसको आप लोग यूज कर लीजिए।
ठीक है, मोमिन कांग्रेस की स्थापना की थी। चलिए नंबर चार देखते हैं, बिहार में शहरीकरण की दर न्यूनतम किस जिले में है? मिनिमम बोला जा रहा है कि शहरीकरण का जो दर है बिहार में मिनिमम कहाँ पे है, किस जिला में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मिनिमम जो है देखिएगा ये आपको मिलेगा गया, जमुई, उसके बाद बांका के अंदर में, ठीक है। सबसे मिनिमम शहरीकरण यहीं पे मिलेगा आपको, ठीक है। ये 2022-23 के डाटा के हिसाब से आपसे बात हो रहा है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। नंबर पाँच, बिहार में गणितीय मॉडल मॉडलिंग केंद्र के कितने स्थान पर बन रहा है? बिहार में गणितीय मॉडलिंग केंद्र कितने स्थान पर बन रहा है? भाई ये बन रहा है देखिए कुल मिला के पाँच स्थानों पर। बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। बिहार का जो है गणितीय मॉडलिंग केंद्र। नंबर सिक्स देखिए, भरथुआ चौर वेटलैंड बिहार के किस जिले में स्थित है? भरथुआ चौर वेटलैंड अगर इसकी हम बात कर लें, ये देखिए मुजफ्फरपुर में आपको मिलेगा। कहाँ पे? मुजफ्फरपुर में मिलेगा Bharthua Chaur wetland. B absolutely correct हो जाएगा। नंबर सात देखिएगा क्या बोला जा रहा है कि तार रेशम का उत्पादन बिहार के किस जिले में किया जाता है? तार रेशम, ठीक है। अब हम बात कर ले तार रेशम का उत्पादन जो है बिहार में कहाँ पे होता है, देखिएगा ये होता है, अगर हम बात कर ले तार रेशम बांका में होता है, उसके बाद भागलपुर में होता है, नवादा में होता है, इन सब जगहों पे होता है। तो हमारा डी हो जाएगा एक से अधिक। क्लियर। आठ देखिएगा, मुंडेश्वरी पहाड़ी बिहार के किस जिले में आपको मिलेगा? तो मुंडेश्वरी पहाड़ी जो है देखिएगा ये बिहार में ना कैमूर में आपको मिलेगा। कैमूर जिला में जो है मुंडेश्वरी पहाड़ी मिलेगा। तो हमारा क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं, उपयुक्त में से कोई भी नहीं। कहाँ मिलेगा? कैमूर में। नंबर नाइन देखिएगा, सतत जीविकोप जीविकोपार्जन मिशन योजना को कब प्रारंभ किया गया था? सतत जीविकोपार्जन योजना जो है ये 5 अगस्त 2018 से ये स्टार्ट हुआ है, ठीक है, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नंबर 10 देखिएगा, बिहार के उत्तरी क्षेत्र को कितने नदी दोआब में विभाजित किया गया है? तो उत्तरी बात हो रही है, इधर साइड वाला जो रीजन है ना, जो इधर वाला जो अपना रीजन है ऊपर वाला, ठीक है, उत्तरी क्षेत्र में, तो इसको डिवाइड किया गया देखिए तीन रीजन्स में, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। घाघरा गंडक दोआब, गंडक कोसी दोआब और कोसी महानदी दोआब, ये तीन में डिवाइड इसको किया गया है। ग्यारह देखिए, रेवेन्यू काउंसिल ऑफ पटना के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो revenue council of India of Patna के प्रथम अध्यक्ष की बात करें, देखिए ये थे जॉर्ज अलेक्जेंडर। कौन थे? जॉर्ज अलेक्जेंडर जो है ये थे प्रथम, तो हमारा ए करेक्ट। नंबर बारह देखते हैं, बिहार राज्य में निर्भरता अनुपात कितना है? बिहार राज्य के अगर निर्भरता अनुपात की अगर हम बात कर लें, देखिए ये हो जाता है 58.3 परसेंट बिहार राज्य का निर्भरता अनुपात है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, संपूर्ण भारत का जो निर्भरता अनुपात अगर पूछा जाए तो 44.3 हो जाएगा, ये भारत का है, ठीक है, निर्भरता अनुपात ऑल इंडिया का, ठीक है, और ये अपना बिहार का है, क्लियर। तेरह नंबर देखिएगा क्या बोल रहा है, भारतीय संविधान मान्यता देता है। देखिए भारतीय संविधान जो है मान्यता किसको देता है? धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों को जो है भारतीय संविधान मान्यता देता है। नंबर फोर्टीन देखते हैं क्या बोला जा रहा है, ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल विषय कौन सा है? ग्यारहवीं अनुसूची की बात करें, इसमें शामिल विषय जो है, देखिए अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो इसमें टोटल उनतीस विषयों को शामिल किया गया है। इसका जो वर्णन है आर्टिकल टू फोर थ्री जी के तहत जो है इसका वर्णन आपको मिल जाएगा, ठीक है, क्लियर। इसमें गैर पारंपरिक ऊर्जा, पुस्तकालय, ईंधन, चारा, ये सब हो जाएगा, तो हमारा बाय डिफ़ॉल्ट जो है डी हो जाएगा सही, एक से अधिक, ठीक है। पंद्रह देखिएगा, नगर पालिका का सदस्य बनने की न्यूनतम उम्र कितनी होनी चाहिए? ठीक है, नगर पालिका का सदस्य बनने के लिए मिनिमम एज जो यहाँ बोला जा रहा है, भाई मिनिमम एज आपसे जो बोला जा रहा है वो ट्वेंटी वन ईयर्स होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन यहाँ ऑप्शन में है नहीं, तो हमारा क्या हो जाएगा, ई करेक्ट हो जाएगा, इनमें से कोई भी नहीं। सोलह देखिए क्या बोला जा रहा है, सोलह नंबर, नंबर नंबर सिक्सटीन हम लोग देखते हैं, सिक्सटीन में क्या बोला जा रहा है देखिएगा, निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता प्रधानमंत्री के द्वारा होती है? ठीक है, प्रधानमंत्री के द्वारा किसकी अध्यक्षता होती है, क्लियर। तो देखिएगा यहाँ पे राष्ट्रीय एकता परिषद, उसके बाद जो है हम लोग बात कर ले नीति आयोग और वैज्ञानिक एवं अनुसंधान आयोग परिषद, ये सबका जो है ना नियुक्ति प्रधानमंत्री अध्यक्ष जो है प्रधानमंत्री होता है, ठीक है। तो हमारा सी वाला करेक्ट हो जाएगा, इन सबका जो अध्यक्ष है प्रधानमंत्री होते हैं।
ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नंबर सत्रह हम लोग देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संधियों को भारत के किसी भी भाग में लागू कराने के लिए संसद कानून बना सकती है। तो संसद जो है ये कानून बना सकती है, बिना किसी राज्य के सहमति से ये कानून बना सकती है। सत्रह का सी हमारा यहाँ करेक्ट हो जाएगा। ये देखिए आर्टिकल दो सौ तिरपन में साफ साफ लिखा गया है। एटीन देखिएगा, पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य क्या सुनिश्चित करना है। तो पंचायती राज व्यवस्था का जो मेन एम होता है ये सुनिश्चित करना है। अगर हम बात कर लें कि देखिए नगर स्तर पर पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया गया है। भारत में पंचायती राज व्यवस्था क्रियान्वयन का मुख्य उद्देश्य है लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, विकासात्मक कार्यों में भागीदारी। तो ये सारा का सारा जो है, है ना, इससे रिलेटेड हो जाएगा, तो डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। नाइनटीन देखिएगा क्या बोल रहा है। नाइनटीन में भारतीय संविधान के वर्णन मूल कर्तव्यों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार यहाँ पे करना है। ठीक है, मूल कर्तव्यों के संदर्भ में यहाँ पे आपको विचार करना है। अगर इसकी हम बात कर लें, ठीक है, नाइनटीन का, तो देखिएगा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये केवल नागरिकों को प्राप्त है और उसके बाद है ये नीति निषेधक तत्वों के समान गैर न्यायोचित है। सी हमारा बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ सही हो जाएगा। बीस देखिएगा, मैथिली को संविधान की आठवीं अनुसूची में कब शामिल किया गया? तो मैथिली को संविधान की आठवीं अनुसूची में जो है देखिए साल दो हज़ार तेरह में जो है शामिल इसको किया गया था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस बात का। ठीक है, माफ़ कीजिएगा यहाँ पे गड़बड़ है, दो हज़ार तीन होगा, दो हज़ार तेरह नहीं होगा। ठीक है, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, क्वेश्चन जो बना है इन्हीं के द्वारा से तरफ से मिस्टेक है, तो दो हज़ार तीन होगा, ध्यान रखिएगा इस बात का। ठीक है, इक्कीस देखिएगा, मनसबदारी प्रथा से संबंधित सत्य कथन को बताएं। सत्य कथन की अगर हम लोग बात कर लें, ठीक है, देखिएगा मनसब फारसी भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है पद। यह मंगोलों की दशमलव पद्धति पर आधारित था। ठीक है, और मुगल काल में इस व्यवस्था का प्रारंभ अकबर ने किया था। यहाँ पे सारे के सारे करेक्ट हैं एब्सोल्युटली, तो हमारा डी बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे जो है आ, जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं बाईस नंबर, नामधारी आंदोलन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? नामधारी आंदोलन की अगर हम लोग बात कर लें, ये स्टार्ट किया गया देखिए बाबा राम सिंह के द्वारा जो है रामधारी आंदोलन ये स्टार्ट किया गया था। ठीक है, सी हमारा करेक्ट होगा। तेईस देखिएगा क्या बोल रहा है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के सभ्यता और बर्बरता के बीच संघर्ष किसने कहा था? अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है ये सभ्यता और बर्बरता के बीच संघर्ष, ये स्टेटमेंट दिया था देखिए किसने, तो टी आर होम्स ने। बी हमारा यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए चौबीस नंबर ट्वेंटी फोर देखते हैं, राजकोषीय कोष को मुर्शिदाबाद से कलकत्ता किसने ट्रांसफ़र करा था या स्थानांतरित करा था? भाई देखिए ये करा था वॉरेन हेस्टिंग्स ने। ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। अच्छा आप लोग एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, ये जो सेट हम लोग लगा रहे हैं इसका जो मेरे पास आंसर की है, मतलब जो khan gs research centre द्वारा जारी किया गया है, इसमें एरर बहुत ज़्यादा है।
तो अगर किसी क्वेश्चन में अगर गड़बड़ी हो आप लोग कमेंट करके ज़रूर उसका सही आंसर ज़रूर बताइएगा, ठीक है। मैं अपने ओर से यहाँ पे मैक्सिमम बिल्कुल ही सही कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन यहाँ पे आंसर की में बहुत ज़्यादा एरर है क्योंकि ऑप्शन ए बी सी डी कुछ और लिखा हुआ है और एक्सप्लेनेशन में कुछ और है, तो थोड़ा एरर बहुत ज़्यादा है, इसको देख के करवाना पड़ रहा है, तो आप लोग एक बार ध्यान जरूर रखिएगा, ठीक है, खाली हो हल्ला नहीं करिएगा। पच्चीस देखते हैं हम लोग क्या बोला जा रहा है, नील विद्रोह के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है। देखिए इसके संबंध में जो सही कथन की बात अगर हम कर ले नहीं है, ठीक है, नील विद्रोह 1860 ईस्वी में प्रारंभ हुआ था बंगाल में, ये वाला सही नहीं है। देखिए नील विद्रोह जो है 1860 ईस्वी में बंगाल के नादिया जिले में प्रारंभ हुआ था, ठीक है, और ध्यान रखिएगा हरीश चंद्र मुखर्जी ने इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी, है ना। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, नील दर्पण में बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपनी पुस्तक नील दर्पण लिखी थी, ये गड़बड़ बात है, ठीक है। दीनबंधु मित्र का है नील दर्पण, तो यहाँ पे आ, सही का बात आ, कौन सा कथन सही है, तो ये सारे स्टेटमेंट जो है आ, सही हैं, ठीक है। सी वाला सही नहीं है, ए बी तो सही है, सी वाला सही नहीं है। यहाँ बंकिम चंद्र चटर्जी ने अपनी पुस्तक नील दर्पण में इसका वर्णन किया तो गलत बात है। आ, नील दर्पण बुक लिखा है कौन, तो भाई दीनबंधु मित्र ने लिखा है, ठीक है, तो हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सही नहीं बोल रहा था। चलिए छब्बीस देखते हैं क्या बोल रहा है। सम सल्तनत काल में किस शासक ने राजस्व के संबंध में कहा था कि एक अनुग्रही राजा सदा ईश्वर के संरक्षण के छत्र से रक्षित होना चाहिए? ये स्टेटमेंट किसका था, देखिएगा ये स्टेटमेंट था अगर हम बात करें बलबन का, ए एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। नंबर सत्ताईस देखिएगा, सम्राट अशोक ने कलिंग युद्ध के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? तो सम्राट अशोक के संबंध में कलिंग युद्ध के बारे में अगर असत्य कथन की बात करें, इस युद्ध का वर्णन तेरहवां शिलालेख में, यही वाला गड़बड़ है, सी करेक्ट हो जाएगा। ग्यारहवां में यहाँ बोला जा रहा है, तेरहवां में है, ठीक है, तेरहवां में इसका है उल्लेख। चलिए अट्ठाईस नंबर देखते हैं। इस देखिएगा, निम्नलिखित से किस बौद्ध साहित्य में महात्मा बुद्ध के नैतिक सिद्धांत संबंधित प्रवचन संकलित है? तो भाई देखिए नैतिक सिद्धांत संबंधित जो प्रवचन है यह आपको मिलेगा सुत्त पिटक में, ऑप्शन में सुत्त पिटक नहीं है तो डी हो जाएगा, सुत्त पिटका में, ठीक है, इसी में मिलेगा आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं, नंबर उनतीस देखिएगा, निम्नलिखित में से, अरे यार, निम्नलिखित नगरों में से किस एक नगर का संबंध महावीर से नहीं है? तो किसका संबंध महावीर से नहीं है अगर हम बात कर लें, है ना, देखिएगा तो यहाँ पे देखिए कपिल वस्तु के निकट नेपाल की तराई में अवस्थित लुम्बिनी को महात्मा बुद्ध का जन्मस्थान माना जाता है और इसका आंसर जो है बी होगा। तो यहाँ पे महावीर से संबंधित कौन सा नहीं है, तो लुम्बिनी जो है बुद्ध से रिलेटेड है, महावीर से रिलेटेड नहीं है, ठीक है। चलिए तीस देखिएगा क्या बोला जा रहा है तीस में, सूची एक को सूची दो के साथ यहाँ पे आपको करेक्टली मैच करवाना है तीस में, ठीक है। अब देखिए तारीख़ हिंद कौन लिखा, तारीख़ हिंद अल बरूनी लिखा भाई, ठीक है। उसके बाद तारीख़ दिल्ली कौन लिखा, तो खुसरो लिखा था। रहला इब्न बतूता लिखा और तबकात नासरी मिनहाजुस सिराज लिखा। कूट सही बैठ रहा है बी वाला, ठीक है। चलो इकतीस देखते हैं, मौर्य वंश के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार यहाँ पे आपको करना है, ठीक है। इस वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था। मुद्रा राक्षस में मौर्य वंश का वर्णन किया हुआ है और मौर्य वंश के समय पश्चिमोत्तर भारत सेल्यूकस के अधीन था।
सही कूट जो है हमारा सी हो जाएगा, तीनों स्टेटमेंट ठीक है। बत्तीस देखिएगा, साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? तो इसलिए हुआ था क्योंकि साइमन कमीशन में कोई भी भारतीय सदस्य नहीं था, सारे के सारे अंग्रेज थे, गोरे थे, इसलिए इसका विरोध हुआ था। हमारे भविष्य का फैसला करने आप आ रहे हैं और हम ही लोग सदस्य इसमें नहीं हैं, ऐसा कैसे होगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, यहाँ पे थोड़ा सा ये क्वेश्चन में आंसर्स वगैरह ही ये लोग गलत दे रखे हैं, इसलिए हम यहाँ पे पहले से आपके लिए हम यहाँ पे सब कुछ लिख के रखे हैं। देखिए मुंडा विद्रोह यहाँ बोला जा रहा है अठारह सौ पंचानवे में मुंडा विद्रोह देखिए 1894 से 95 के आसपास में ट्रिगर हुआ था, स्टार्ट हुआ था। यहाँ ऑप्शन में है ही नहीं है, ऑप्शन में है ही नहीं, अठारह सौ निन्यानवे है नियरेस्ट, तो इसको नियरेस्ट तो मानेंगे नहीं, एग्जैक्ट यहाँ पे ईयर हम लोग पढ़ते हैं, एग्जैक्ट ईयर अठारह सौ पंचानवे होगा। चुआर विद्रोह देखिए सत्रह सौ छियासठ से सोलह तक ये चला था, अब यहाँ सत्रह सौ अड़सठ दे रहा है, ये भी नियरेस्ट है, ये भी थोड़ा डाउटफुल हमको है। अब चटगांव शस्त्रागार तीस है, ये ठीक है यहाँ पे दिया गया, और नौसेना विद्रोह छियालीस ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा लोग कंक्लूजन और आंसर ही गड़बड़ दिए हैं, तो यहाँ पे आप लोग ई मार लीजिएगा, ठीक है, ई मार लीजिएगा साफ सुथरा, हम वहाँ पे वैसे ईयर लिख दिए हैं, आप लोग अपना मिला लीजिएगा। चौंतीस देखिएगा भाई क्या बोला जा रहा है, सदस्यों के लिए खादी वस्त्र को अनिवार्य कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया? तो खादी वस्त्र को अनिवार्य जो है देखिएगा कांग्रेस का बयालीसवां अधिवेशन हुआ था, ठीक है, है ना। तो ध्यान रखिए गुवाहाटी अधिवेशन के सदस्यों को जो है 1926 में हुआ था, इसके द्वारा जो है खादी वस्त्र पहनने को अनिवार्य कर दिया गया। पैंतीस देखिएगा, मैंने रोटी मांगी थी परंतु मुझे उत्तर में पत्थर मिले, गांधी का यह कथन किससे संबंधित है? तो गांधी जी ने ये स्टेटमेंट दिया था देखिएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन टाइम में, ठीक है, सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट के टाइम में। भारतीय महिला विश्वविद्यालय के प्रथम कुलपति कौन थे? तो इसके प्रथम कुलपति जो थे देखिए आर जी भंडारकर थे, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, आर जी भंडारकर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। सैंतीस नंबर देखिएगा, प्राचीन स्मारक परिरक्षण अधिनियम किस वायसराय के कार्य कार्यकाल में पारित हुआ था? तो ये पारित हुआ था देखिए लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में, ठीक है। थर्टी सेवन का सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ये 1904 में ये पारित हुआ था, ध्यान रखिएगा इस बात का, 1904 में प्राचीन स्मारक परिरक्षण अधिनियम, ठीक है। थर्टी एट, अठारह सौ सैंतालीस में इंडियन एक्ट फाइव द्वारा किस प्रथा को अवैध घोषित किया गया था? तो इंडियन एक्ट फाइव द्वारा जो है जो प्रथा को अवैध घोषित किया गया वो था देखिए दास प्रथा, बी करेक्ट होगा, ठीक है। चलिए, और लॉर्ड एलनबरो के टाइम में ये हुआ था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, उनचालीस देखते हैं, society for translating European science का स्थापना कहाँ हुआ था? तो इसकी स्थापना हुआ था, अगर हम बात कर लें, ठीक है ना, society for translate translating European science ये कलकत्ता में हुआ था, 1825 में हुआ था। आगे बढ़ते हैं हम लोग, चालीस नंबर देखिएगा, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में व्यवसायियों का प्रतिनिधित्व किसने किया था? द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में व्यवसायियों का प्रतिनिधित्व अगर हम बात कर ले कौन किया थे, ठीक है ना, तो ये देखिएगा द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में व्यवसायियों का प्रतिनिधित्व जो है वो बिरला ने किया था, ठीक है, और तीसरे में ठाकुर दास ने भाग लिया था। फोर्टी वन देखिएगा, रॉलेट एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस में विचार करें तथा असत्य कथन को चुनना है। असत्य कथन जो है देखिए क्या बोला जा रहा है, हंटर आयोग की सिफारिश पर उसे लागू किया गया था रॉलेट एक्ट को, तो हमारा सी यहाँ पे गलत है, ठीक है। सिडनी कमेटी की सिफारिश पर रॉलेट एक्ट को लागू किया गया था, हंटर कमीशन नहीं। बयालीस, निम्नलिखित में से किसका प्रधान गौलमिक कहलाता है? गौलमिक जो है ये प्रधान कहलाता है ग्रामीण क्षेत्रों का, सी करेक्ट हो जाएगा बयालीस का, ठीक है। चलिए भाई तैंतालीस देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने विजयनगर के सचिवालय का वर्णन किया है? तो विजयनगर के सचिवालय का वर्णन किया है अब्दुल रज्जाक खाने खाना, ठीक है, बी हमारा यहाँ पे एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। ये एक यात्री था जो फारस से आया था, कौन? फारस से आया था, ये यात्री था। फारस से ये कब आया था ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये फारस से कब आया था? तो चौदह सौ तैंतालीस में आया था, ठीक, ईस्वी लिख लीजिए। चलिए भाई आगे बढ़िए, चौवालीस देखते हैं हम लोग। राजा राम मोहन रॉय निम्नलिखित के आलोचक थे। तो राजा राम मोहन रॉय जो हैं ये आलोचक थे किसके, अगर हम बात कर लें तो देखिएगा ये भारतीय पुनर्जागरण का जनक इसको कहा जाता था, और ये मूर्ति पूजा और बहुवेद के आलोचक थे, ठीक है, मूर्ति पूजा के और बहुवेदवाद के आलोचक थे, तो हमारा डी हो जाएगा एक से अधिक। फोर्टी फाइव, रैयत संघ की स्थापना किसने की थी? रैयत संघ की स्थापना जो है ये देखिएगा एन जी रंगा जी ने रैयत संघ की स्थापना करी थी। फोर्टी सिक्स देखिएगा, पानीपत के तृतीय युद्ध में मराठा सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो इनका नेतृत्व किया था सदाशिव राव ने, सी करेक्ट होगा। फोर्टी सेवन देखिएगा, भारत से सबसे अंत में जाने वाला यूरोपीय शक्ति कौन था? सबसे अंत में कौन गया था भाई? सबसे अंत में जाने वाला यूरोपीय शक्ति थे पुर्तगाल, ठीक है, सबसे पहले आए थे, सबसे लास्ट में गए थे, ठीक है ना, ऑप्शन में है ही नहीं तो ये मारिए। अड़तालीस देखिए, बिहार प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक की अगर हम लोग बात कर लें, सहजानंद सरस्वती जी थे, ठीक है, क्लियर। चलिए फोर्टी नाइन देखिएगा क्या बोला जा रहा है फोर्टी नाइन में। फोर्टी नाइन में बोल रहा है किस व्यक्ति ने एक सौ एकड़ भूमि उन्नीस सौ इक्यावन में विनोबा भावे को दान में दी जिससे भूदान आंदोलन का प्रारंभ किया गया? तो भैया ये दिया था बिदेरे रामचंद्र रेड्डी ने, सी करेक्ट हो जाएगा फोर्टी नाइन का, ठीक है।
चलिए पचास देखिएगा, किस अधिनियम में सर्वप्रथम अनुसूचित जाति शब्द का प्रथम प्रयोग किया गया है? तो ये प्रथम प्रयोग किया गया भारत परिषद अधिनियम 1935 में, ठीक है ना। तो 50 का हमारा यहाँ पे सी एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा। 1935 में यह एक्ट पारित हुआ था। 51 देखिएगा, किस मुस्लिम विचारक ने भारत में उलेमाओं को स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कांग्रेस के साथ सहयोग करने के लिए तैयार किया था? कौन किया था भाई? तो देखिए जमाल अल दीन अफगानी ने तैयार किया था, इनको भी करेक्ट हो जाएगा। बावन देखिएगा, भारतीय परिषद नियम अठारह सौ बिरानवे के बारे में निम्न कथन को चुनना है। इनमें जो कथन है देखिएगा यहाँ पे, पहला बोल रहा विधानमंडल सदस्यों को बजट पर बहस का अधिकार है, ठीक है, और विधानमंडल सदस्यों को प्रश्न पूछने का अधिकार दिया गया था, ठीक है। दूसरा यहाँ बोला जा रहा है समिति एवं अप्रत्यक्ष निर्वाचन का सिद्धांत लागू किया गया, ठीक है। तो इसमें जो हमारा करेक्ट हो जाएगा बावन का, बावन का देखिएगा डी हो जाएगा, एक से अधिक इसमें जो है हमारा यहाँ पे करेक्ट है। सदस्यों को बजट में बहस का अधिकार दिया गया था, है ना, और ये अठारह सौ बिरानवे में जो भारत परिषद नियम आया था उसमें जो है समिति एवं अप्रत्यक्ष निर्वाचन का भी जो है बात की गई थी, तो डी हमारा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। तिरपन देखिए, लाल किला मुकदमे में अभियुक्तों की सज़ा को माफ़ करने वाले वायसराय का क्या नाम था? तो इस वायसराय का नाम था लॉर्ड वेवल, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तिरपन का बी हमारा यहाँ पे एब्सोल्यूट करेक्ट हो जाएगा। चौवन देखिएगा, यूक्लिड के रेखागणित के तत्वों का संस्कृत में अनुवाद किसने कराया? तो संस्कृत में अनुवाद अगर हम बात करें तो सवाई जयसिंह ने यूक्लिड के रेखागणित तत्वों का संस्कृत में अनुवाद करवाया था। ई हो जाएगा, यहाँ पे लिख लीजिए सवाई जयसिंह, ठीक है। चलिए पचपन देखिएगा, सत्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में उच्चतम न्यायालय की स्थापना के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो उच्चतम न्यायालय की स्थापना के समय जो गवर्नर जनरल था वो था देखिए वारन हेस्टिंग्स, ठीक है, सत्रह सौ चौहत्तर की बात हो रही है। छप्पन देखिएगा, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार प्रति व्यक्ति निवल राज्य घरेलू उत्पाद के मामले में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो बिहार का जो है देश में स्थान की बात कर लेना तो बिहार का स्थान हो जाएगा भाई देखिए निम्नतम स्थान हो जाएगा, ठीक है। अगर हम बात कर लें तो प्रति व्यक्ति निवल राज्य घरेलू उत्पाद के मामले में बिहार का स्थान देश में सबसे लीस्ट पे है, सबसे कम है, सबसे मिनिमम है। बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार जीएसडीपी में द्वितीयक क्षेत्र का योगदान कितना प्रतिशत है? द्वितीयक क्षेत्र का योगदान की बात कर लें, देखिएगा 18.1% है द्वितीयक क्षेत्र का अनुदान। 58 देखिए, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार रो ऐप का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? रो ऐप का शुभारंभ, इसका शुभारंभ किया गया किसके द्वारा? तो दूर संचार मंत्रालय के द्वारा।
अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं हम लोग, नंबर उनसठ, भारत में पहली बार बजट किसके द्वारा पेश किया गया था? First time in history budget जो पेश हुआ था, है ना, तो ये देखिएगा ये पेश किया गया था जेम्स विल्सन के द्वारा, ठीक, जेम्स विल्सन के द्वारा पेश किया गया था, ठीक है। साठ देखिएगा, हाल ही में चर्चा में रहा पंप एंड डंप घोट घोटाला निम्न में से किससे संबंधित है? तो पंप एंड डंप घोटाला जो है ये देखिएगा शेयर मार्केट से रिलेटेड है, क्लियर। इकसठ देखिएगा, बैंकों का राष्ट्रीयकरण किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत किया गया था? तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण जो है ये देखिएगा चतुर्थ पंचवर्षीय योजना आई थी, ठीक है, उन्नीस सौ उनहत्तर में इसका नेशनलाइजेशन हुआ था, बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था सारे बैंकों का, ठीक है। उस समय तृतीय पंचवर्षीय तृतीय पंचवर्षीय योजना की अवधि चल रही थी। एक सेकंड माफ़ कीजिएगा, यहाँ पे तीसरा हो जाएगा, ठीक है, तीसरा हो जाएगा, चौथा नहीं होगा, तीसरा होगा, तृतीय पंचवर्षीय योजना के टाइम में। ए हमारा इकसठ का सही हो जाएगा। बासठ देखिएगा, राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी? तो ये योजना जो है किस पंचवर्षीय योजना के टाइम में हुआ था? ये हुआ था देखिए अगर हम बात करें द्वितीय पंचवर्षीय योजना के टाइम में, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए तिरसठ देखते हैं हम लोग, आर्थिक विकास को गरीबों गरीबी के विरुद्ध लड़ाई की संज्ञा किस अर्थशास्त्री ने दी है? ये दिया है देखिए महबूबुल हक ने जो है आर्थिक विकास को गरीबी के विरुद्ध लड़ाई की संज्ञा दिया गया है इन्हीं के द्वारा। पॉजिटिव से सिस्टम, पॉजिटिव पे सिस्टम किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो पॉजिटिव पे सिस्टम जो है ये देखिए भारतीय राष्ट्रीय भुगतान नियम निगम के द्वारा जो है ये स्टार्ट किया गया है। पैंसठ देखिएगा क्या बोला जा रहा है, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में राज्य सरकार का योगदान कितना प्रतिशत होता है? तो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में राज्य सरकार का योगदान जो है देखिए अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे हो जाएगा अपना ऑप्शन नंबर ई करेक्ट हो जाएगा। काहे ई करेक्ट हो जाएगा? देखिए क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में हिस्सेदारी के रूप में अगर हम बात कर लें तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो है ना फिफ्टी परसेंट होता है, ठीक है, और स्टेट का कितना होता है, स्टेट का फिफ्टीन परसेंट होता है इसमें, ठीक है, ध्यान रखिए। और प्रवर्तक बैंक जो होते हैं, ठीक है, प्रवर्तक बैंक है ना, इनका जो है देखिएगा थर्टी फाइव परसेंट होता है, तो ये ध्यान रखिएगा। छियासठ देखिए, माउंट एवरेस्ट की नई मानक ऊंचाई क्या होगी? तो इसकी नई मानक ऊंचाई की अगर हम बात कर लें आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी दशमलव आठ छः मीटर अब हो गया है, ठीक है, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलो सड़सठ, गुजरात का आलिया बेट द्वीप किस नदी से घिरा हुआ है? तो गुजरात का आलिया बेट द्वीप जो है ये नर्मदा रिवर से जो है पूरा घिरा हुआ है, ठीक है। चलो अड़सठ देखते हैं, डैम्पियर होजेंस रेखा किससे संबंधित है? डैम्पियर होजेंस रेखा जो है ये देखिएगा सुंदरवन से रिलेटेड है डैम्पियर होजेंस रेखा, अड़सठ का सी करेक्ट हो जाएगा। उनहत्तर देखिए, ओक्स्टास मापनी का प्रयोग किसके मापन हेतु किया जाता है? ओक्स्टास मापनी का प्रयोग जो है ये देखिए मेच्छादन की मात्रा का मापन करने के लिए किया जाता है। उनहत्तर का बी करेक्ट होगा। सत्तर देखिएगा, निम्नलिखित में से किसको वेनिशिंग ओशन, छिपता हुआ महासागर कहा जाता है? वेनिशिंग ओशन जो है ये कहा जाता है भाई देखिए आर्कटिक महासागर को, ठीक है, ए करेक्ट हो जाएगा। इकहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का ग्रीनविच कहा जाता है? भारत का ग्रीनविच जो है अगर हम बात कर लें उज्जैन जो है यहाँ से भारत का ग्रीनविच इसको कहा जाता है। खगोल शास्त्रियों के अनुसार उज्जैन का जो भौगोलिक स्थिति है वो इस हिसाब से मैच करता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए बहत्तर देखिएगा, ग्रेट सैंडी रेगिस्तान किस देश में स्थित है? ग्रेट सैंडी रेगिस्तान की बात कर लें, ये देखिएगा कहाँ पे है, तो ऑस्ट्रेलिया में ही है ग्रेट सैंडी रेगिस्तान। तिहत्तर देखिएगा क्या बोल रहा है, निम्नलिखित में से कौन से देश अदन की खाड़ी से लगे हुए हैं? अदन की खाड़ी से लगे हुए देशों की अगर हम लोग बात कर लें तो ये हो जाएगा देखिएगा सोमालिया हो जाएगा, ठीक है, यमन हो जाएगा, जिबूती हो जाएगा, सारे के सारे हैं, डी करेक्ट हो जाएगा। चौहत्तर देखिएगा, पहाड़ी पर पानी का मुख्य स्रोत क्या होता है? पहाड़ी पर पानी का जो मुख्य स्रोत होता है वो चश्मा होता है, ध्यान रखिएगा, है ना। चश्मा अक्सर ऐसे क्षेत्र में बनता है जहाँ दरारें और कटाव हो, जिनमें बारिश, नदियाँ और झील का पानी प्रवेश कर जाती है। पचहत्तर देखिए, हॉप स्पॉट की अवधारणा के प्रतिपादक निम्न में से कौन है? हॉप स्पॉट, तो इसके प्रतिपादक हैं देखिए सिल्विया अर्ल। छिहत्तर, वायुमंडल में आर्गन गैस की मात्रा लगभग कितने परसेंट है? आर्गन गैस की मात्रा जो है 0.93% है, तो छिहत्तर का सी करेक्ट हो जाएगा। सतहत्तर देखिएगा, निम्नलिखित में से उस देश के नाम का चयन कीजिए जिसका शाब्दिक अर्थ है ईमानदार पुरुषों की भूमि। तो ये शाब्दिक अर्थ किसका है? तो देखिए बुर्किना फासो, इसी का शाब्दिक अर्थ है ईमानदार पुरुषों की भूमि। अठहत्तर देखिएगा, निम्नलिखित शहरों में से किसे भारत के मशरूम सिटी के नाम से जाना जाता है? भारत का मशरूम सिटी जो है ये बोला जाता है, देखिए अगर हम बात कर लें सोलन को, सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में है सोलम, सोलन माफ़ कीजिएगा, इसी को जाना जाता है, ठीक है। प्रस्तावित मेके, मेकेदातु बांध परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया है? तो इसकी अगर हम बात कर लें किस नदी पर किया गया है, देखिए कावेरी रिवर के ऊपर में किया गया है, ए करेक्ट हो जाएगा, 79 का ए, ठीक है। 80 नंबर देखते हैं हम लोग क्या है, देखिएगा, दिए गए शहरों में किस एक में रेत के पहाड़ जिन्हें रेत के टीले कहा जाता है पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं देखिए भाई कहाँ पे, अबू धाबी में, बी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इक्यासी देखिएगा, विज्ञान की कौन सी शाखा रंगों के अध्ययन से संबंधित है? तो विज्ञान की वो शाखा जो रंगों के अध्ययन से संबंधित है उसको हम लोग बोलते हैं स्योकोमैटिश, ठीक है, क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे पहले देख लीजिए ई हो जाएगा, यहाँ पे ऑप्शन में है ये नहीं है, इसको हम लोग बोलते हैं देखिए सिक्रेट्रोमैटिस, ठीक है, सेक्रोमैटिक्स मैटिक, ध्यान रखिए ये बोलते हैं, ठीक है। बिरासी देखिए, रात में जगने वाले जानवर हर चीज़ को, है ना, जो भी जानवर रात में जगते हैं वो हर चीज़ को केवल काली और सफ़ेद रंगों में ही देख पाते हैं। तिरासी, रक्त में एंटीबॉडीज एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसको क्या कहा जाता है? तो देखिए पहले तो यहाँ पे ऑप्शन में है ही नहीं, इसको हम लोग बोलते हैं सीरोलॉजी। क्या बोलते हैं? सीरोलॉजी, ठीक है। चौरासी, मोम क्या है? मोम की बात कर लें, देखिए भाई मोम है एक एस्टर। क्या है मोम? एस्टर है। पचासी, शरीर के किस भाग में कोशिकाओं अथवा ऊतकों की मृत्यु को क्या कहा जाता है? तो इनके मृत्यु को कहा जाता है नेक्रोसिस। पचासी का ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, राइट। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। नंबर छियासी देखिए क्या बोल रहा है। छियासी में बोल रहा है देखिए यूरेनियम अपना रेडियो सक्रियता के गुण के कारण अनंत किसी में अस्थायी रूप से बदल जाता है। तो ये बदल जाता है देखिए रेडियो सक्रियता के कारण जो है ये सीसे में चेंज हो जाता है, ठीक है, लेड में चेंज हो जाएगा, सीसा में, है ना, ऑप्शन में है ही नहीं तो ई मारिए। सतासी देखिए निम्नलिखित से किस रोग का कारक प्रोटोजोआ है? तो प्रोटोजोआ जो है ना देखिए कालाजार का कारक है इनमें से ऑप्शंस में से, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अट्ठासी देखिए क्रोमोसोम किसके बने होते हैं? क्रोमोसोम की अगर हम लोग बात कर ले देखिए क्रोमोसोम जो है, है ना, ये देखिएगा आरएनए प्रोटीन क्रोमोसोम जो है हिस्टोन प्रोटीन क्रोमोसोम के संगठक होते हैं और डीएनए के संगठक होते हैं। तो डीएनए हिस्टोन प्रोटीन, तो हमारा डी हो जाएगा एक से अधिक। नवासी देखिएगा एक्स बायोलॉजी किसके अध्ययन से संबंधित होगा? एक्स बायोलॉजी जो है ये संबंधित होगा, ध्यान रखिएगा, अन्य ग्रहों के अंतरिक्ष में जीवन के अध्ययन से, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। नब्बे नंबर क्या बोल रहा है, निम्नलिखित से किसको जंतु और पादपों के बीच योजन की कड़ी माना जाता है? तो ये माना जाता है देखिए युगलीना को, ठीक है, युगलीना को जंतुओं और पादपों के बीच योजन की कड़ी माना जाता है। नाइन्टी वन देखिएगा क्या बोल रहा है नाइन्टी वन में, निम्नलिखित में से कौन अंडे और दूध दोनों देता है? तो अंडा और दूध जो है ना देखिएगा अगर हम बात कर लें प्लेटिप्स और एकेडीना, ठीक है, प्लेटिप्स और एकेडीना दोनों अंडा और दूध दोनों देता है। बिरानवे, कारों में सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाने वाले एयरबैग क्या होते हैं? तो ये एयरबैग जो है ना देखिएगा सोडियम अजाइड के बने होते हैं, क्लियर, सोडियम अजाइड के ये एयरबैग बने होते हैं, इसमें सोडियम अजाइड का इस्तेमाल होता है। चलिए अगला देखते हैं नंबर तिरानवे, क्या बोला जा रहा है, वह विटामिन जो हार्मोन की तरह कार्य करता है और कैल्शियम का अवशोषण बढ़ाता है, वो विटामिन है देखिए विटामिन डी, बी करेक्ट हो जाएगा। चौरानवे, किस विषाणु में उत्परिवर्तन किस कारण होता है? किसी विषाणु में उत्परिवर्तन जो है किस कारण से होता है? तो देखिए इसके अनुवांशिक द्रव में चेंज की वजह से उत्परिवर्तन होता है। 95 देखिएगा, वृक्षों के छाल पर उगने वाले कवक क्या कहलाते हैं? इन कवकों को हम लोग बोलते हैं देखिए कार्टिकोलस, जो वृक्षों के छाल पे उगते हैं, ठीक है। 96 ब्लैकफुट रोग किस तत्व की अधिक मात्रा के सांद्रण के कारण होता है? तो ये रोग होता है देखिएगा आर्सेनिक के अधिक सांद्रता की वजह से। तो यहाँ पे आर्सेनिक है नहीं, ठीक है, आर्सेनिक आप लोग यहाँ पे लिख लीजिए, ठीक है। 97 देखिएगा क्या बोल रहा है, राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान कहाँ पे स्थित है? राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान की अगर हम लोग बात कर ले भाई ये कहाँ पे है, तो ये देखिएगा पुणे में है, राष्ट्रीय विज्ञान अनुसंधान संस्थान। 98 ट्रेडमिल ट्रेसर निम्नलिखित में से किस अंग की जांच से संबंधित है? ट्रेडमिल ट्रेसर जो है ये किससे संबंधित है? तो देखिएगा ये आपके हृदय से संबंधित है, यानी कि हार्ट से, ठीक है। चलिए 99 देखते हैं क्या बोला जा रहा है, बादलों की ऊंचाई, दिशा और वेग को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो बादलों की ऊंचाई, दिशा और वेग को मापने के लिए जिस उपकरण का इस्तेमाल होता है वो उपकरण देखो नेफ्रोस्कोप, ठीक है, नेफ्रोस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है। 100 नंबर देखिएगा, चंद्रमा के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो चांद से पृथ्वी तक जो प्रकाश आता है वो 1.3 सेकेंड में पहुंच जाता है और सूर्य से जो प्रकाश आता है वो 8 मिनट 16 सेकेंड तक पृथ्वी पर पहुंचता है। 101 देखते हैं, पृथ्वी पर अधिकांश ऑक्सीजन उत्पादित होता है। तो पृथ्वी पर जो अधिकांश ऑक्सीजन है वो उत्पादित होता है देखिए शैवालों के द्वारा, ए करेक्ट हो जाएगा। 102 देखिए, राष्ट्रीय हैजा एवं आंत रोग संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये संस्थान है भैया देखिए कोलकाता में, बी करेक्ट हो जाएगा। 103 देखिए, हींग किससे प्राप्त होता है? हींग जो है ध्यान रखिएगा ये प्राप्त होता है जड़ों के रिसाव से, वहीं से हींग प्राप्त होता है। 104 निम्नलिखित में से खनिज फाइबर कौन सा है? खनिज फाइबर की बात कर लें तो देखिएगा खनिज फाइबर जो है एस्बेस्टोस, ग्रेफाइट और कांच सभी हैं, ठीक है, खनिज फाइबर डी हो जाएगा। 105 देखिएगा, एम्फाइसीमा एक ऐसी व्याधि है जो पर्यावरण प्रदूषण द्वारा होती है, इससे प्रभावित मानव अंग कौन सा है? तो इससे प्रभावित जो मानव अंग है उसकी हम बात कर लें वो है देखिए फेफड़े। 106 देखिएगा क्या बोला जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के बारे में सही है? इलेक्ट्रोलाइटिक सेल के बारे में देखिए, या विद्युत ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में बदल देता है तो हमारा ये सही हो जाएगा, सी करेक्ट होगा। 107 देखिएगा, पक्षियों को बहुत ऊंचाई पर उड़ते समय सांस की परेशानी क्यों नहीं महसूस होती है? इसके पीछे जो रीज़न है उनमें अतिरिक्त वायु कोश होते हैं, दैट्स वाई उनको ये परेशानी जो है फील नहीं होती है। तो सात का सी हमारा करेक्ट हो जाएगा। चलो आठ नंबर हम देखते हैं, डब्ड इसरो द्वारा लॉन्च किया गया एक मिशन है जिसका पूर्ण रूप क्या है? डब्ड। देखिए डब्ड जो है अगर हम बात कर लें ये इसरो द्वारा लॉन्च किया गया था, इसका जो पूरा नाम है मार्स ऑर्बिटर मिशन मॉम, ठीक है। चलिए बी हमारा करेक्ट हो जाएगा।
109 निम्नलिखित में से कौन सी अदिश राशि है? इनमें से अदिश राशि की हम लोग बात कर लें, देखिएगा विद्युत धारा ताप ये अदिश राशि है, ठीक है, तो हमारा डी एक से अधिक हो जाएगा। 110 थॉमस फ्लास्क का आविष्कार, फ्लास्क हो जाएगा, थर्मस फ्लास्क का आविष्कार किसने किया था? तो थर्मस फ्लास्क का आविष्कार जो है ये देखिएगा जेम्स डेवर ने करा है। 110 का बी हमारा करेक्ट हो जाएगा। 111 देखिएगा, भारत के प्रधानमंत्री के द्वारा एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इसका उद्घाटन किया गया है देखिए कर्नाटका के अंदर में, ठीक है, सी करेक्ट हो जाएगा। 112 वर्तमान में नीति आयोग के मुख्य कार्यपालक अधिकारी सीईओ कौन बने हैं? तो ये सीईओ कौन बने हैं देखिए बीवीआर सुब्रमण्यम जी जो है, ध्यान रखिएगा, वर्तमान में नीति आयोग के मुख्य कार्यपालक अधिकारी बने हैं। 113 क्या बोल रहा है, उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा देखिए हरियाणा के अंदर में, बी एब्सोल्युटली करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। 114 देखिएगा, बिहार में प्रयाग हिंदी साहित्य सम्मेलन के 75वें अधिवेशन का आयोजन कब किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा साल 2024 के अंदर में, ठीक है। 115 देखते हैं क्या बोल रहा है, निम्न में से किस राज्य ने वर्ष 2025 तक पहला ग्रीन राज्य बनाने का लक्ष्य रखा है? पहला ग्रीन राज्य बनाने का लक्ष्य जो है देखिए ये हिमाचल प्रदेश ने रखा है, क्लियर। 116 देखिए, हाल ही में केंद्र सरकार के किस या मंत्री के द्वारा नई विदेश व्यापार नीति 2023 जारी किया गया है? ये नीति जो है देखिएगा किसके द्वारा जारी किया गया है? तो अगर हम बात कर लें पीयूष गोयल के द्वारा, ठीक है, क्लियर। हाल ही में केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल के द्वारा ये नीति जारी किया गया है। 117 देखिएगा, हाल ही में चतुर्थ कृषि रोड मैप के लिए कृषि समागम का आयोजन कहाँ किया गया है? तो कृषि समागम का आयोजन जो है अगर इसकी हम बात कर लें किस तारीख को हुआ है, तो ये देखिए 21 फरवरी को इसका आयोजन किया गया था, ठीक है, कृषि समागम का। 118 देखिएगा, यूनेस्को के अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा पुरस्कार 2023 के लिए किसे नामित किया गया है? तो ये नामित किया गया है देखिए महेंद्र कुमार मिश्रा जी को। ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। उड़ीसा के ये प्रख्यात भाषाविद और लोकगीतकार हैं महेंद्र कुमार मिश्र, ध्यान रखिएगा। 119 हाल ही में गुप्तकालीन देवी देवताओं की मूर्ति के मिलने से चर्चा में रहा मुरली पहाड़ी कहाँ पर है? तो ये मुरली पहाड़ी जो है देखिए भागलपुर में है। वीवीआई सवाल है, यहाँ से सवाल बन सकता है, डेफिनेटली इसको याद रखिएगा, ठीक है, भागलपुर। चलिए 120 देखिएगा, women business and law index 2023 किसके द्वारा जारी किया गया है? ये जारी किया गया है हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा, बी करेक्ट होगा। 121 हाल ही में 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस आयोजित किया गया, इसका थीम क्या है? इसका थीम है देखिए वन और स्वास्थ्य, बी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए 122 देखते हैं हम लोग क्या बोल रहा है। हाल ही में जारी Stockholm International Peace Research Institute का रिपोर्ट के अनुसार निम्नलिखित में कौन सा कथन यहाँ पे सत्य है? सत्य कथन देखिएगा, रूस विश्व का दूसरा सबसे बड़ा हथियार निर्यातक देश है, ये वाला कथन सत्य है। 122 का बी हमारा यहाँ सही हो जाएगा। चलो 123 देखते हैं, सी ड्रैगन युद्ध अभ्यास 2023 किन किन देशों के मध्य आयोजित किया गया है? तो इसका आयोजन जो है अगर हम बात कर लें, देखिएगा उपयुक्त में से यहाँ पे एक से अधिक हो जाएगा। कौन कौन सा हो जाएगा पहले जान लीजिए। यहाँ पे अमेरिका में किया गया था और भारत, अमेरिका, कनाडा, जापान ये सब इसमें थे। Bharat, America, Canada, Japan, Bharat, Canada, America और यहाँ पे अगर हम बात करें जापान भी एक था, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा डी हो जाएगा एक से अधिक, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए भाई आगे हम लोग बढ़ते हैं। 124, national e governance services limited के साथ मिलकर किस बैंक ने हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी शुरू की है? तो इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी जो है ये स्टार्ट किया है इंडियन ओवरसीज़ बैंक ने, ठीक है। चलिए, संस्थागत श्रेणी में उड़ीसा राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण और किसे सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है? तो ये चुना गया है किसको, अगर हम बात कर लें, देखिएगा सुभाष चंद्र बोस जी को जो है ध्यान रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस जो ये आपदा प्रबंधन पुरस्कार है इसके लिए लुंगलेई फायर स्टेशन को चुना गया है, ठीक है, क्लियर। ये कहाँ है? तो मिजोरम में है ये। 126 देखिएगा, हाल ही में कौन से देश ने विश्व के पहले फोटोनिक आधारित क्वांटम कंप्यूटर के व्यवसायीकरण की घोषणा करी है? तो ये व्यवसायीकरण की घोषणा करी है किसने? कनाडा ने, सी करेक्ट होगा। 127 तिरासीवें अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? इसका जो आयोजन है, है ना, ये देखिए जयपुर में हुआ है। 127 का सी करेक्ट हो जाएगा। 128 देखिएगा क्या बोला जा रहा है, भारतीय गायिका लता मंगेशकर जी की एक तिरानवेवीं जयंती पर किसने Lata a life in music शीर्षक से उनका जीवनी को प्रकाशित करने की घोषणा करी है? तो ये घोषणा किसने करी है? तो ये करा है देखिए पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया ने। एक सौ उनतीस, हाल ही में ग्रेटर नोएडा के इंडिया एक्सपो मार्ट में आयोजित दुनिया की सबसे बड़ी फसल विद्युत प्रदर्शनी इलेक्रामा के पंद्रहवें संस्करण का उद्घाटन किसने किया है? तो इसका उद्घाटन किया है देखिए आर के सिंह ने, बी करेक्ट होगा। 130 देखिएगा, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने किस शहर में दुनिया के सबसे बड़े और अनोखे दिव्यांग पार्क का आधारशिला रखा है? तो ये दिव्यांग पार्क का आधारशिला देखिए नागपुर में रखा गया है। 130 का ए करेक्ट हो जाएगा। 131, हाल ही में Samedi shopping and global order in flusher पुस्तक के विमोचन किसके द्वारा किया गया है? तो इस पुस्तक का विमोचन किया गया देखिए जेपी नड्डा के द्वारा, भाजपा के आरएसएस के अध्यक्ष हैं, माफ़ कीजिएगा भाजपा के ये राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। किस राज्य का उच्च न्यायालय क्षेत्रीय भाषा में निर्णय प्रकाशित करने वाला पहला न्यायालय बन गया है? ये बन गया है कौन? देखिए गुजरात अपना बन गया है, ठीक है, है ना, माफ़ कीजिएगा केरल न्यायालय होगा ना, गुजरात नहीं होगा, केरल न्यायालय बन गया, ठीक है। 132 का यहाँ पे हमारा केरल हो जाएगा, क्लियर है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, 133 देखिएगा, हाल ही में केंद्र ने किस राज्य में तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी दी है? तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी मिला है देखिए उत्तर प्रदेश के अंदर में। 134 राजस्थान में चलाए गए शुद्ध के लिए युद्ध अभियान का संबंध किससे है? तो शुद्ध के लिए युद्ध अभियान, ये देखिए खाने में मिलावट से इसका संबंध है। 134 का ए करेक्ट हो जाएगा। 135 देखते हैं क्या बोल रहा है। देखिए वर्ल्ड रिसोर्सेज इंस्टीट्यूट इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार भारत किस वर्ष तक दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन बाजार बन सकता है? तो भारत दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन बाजार की अगर हम बात कर ले कब तक बन सकता है, ये देखिएगा साल 2030 तक। 136 हाल ही में चर्चा में रहा जैन समुदाय का पवित्र स्थल सम्मेद शिखर झारखंड के किस जिले में है? सम्मेद शिखर जो है ये देखिए गिरिडीह जिले में, झारखंड में। 136 का सी हमारा करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, झारखंड के गिरिडीह जिले में सम्मेद शिखर। निम्नलिखित में से किसे पद्म विभूषण 2023 सम्मानित किया गया है? तो पद्म विभूषण 2023 से सम्मानित कौन किया गया है? अगर हम बात करें बालकृष्ण दोषी को सम्मानित किया गया है, ठीक है, उसके बाद जाकिर हुसैन को सम्मानित किया गया है, ठीक है, एम एन कृष्णा को सम्मानित किया गया है, दिलीप महानवोलिश को सम्मानित किया गया है, और भी सो ऑन। तो डी हमारा करेक्ट हो जाएगा एक से अधिक। 138 देखिएगा, हाल ही में किस राज्य में अंतर्राष्ट्रीय शिल्प शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया गया है? तो शिल्प शिखर सम्मेलन का उद्घाटन जो है अगर हम बात कर लें किस कहाँ पे किया गया है, तो ये देखिए उड़ीसा में हुआ है, बी करेक्ट होगा। एक सौ उनचालीस हाल ही में आयोजित एक सौ ग्यारहवें बिहार दिवस का थीम क्या था? तो एक सौ ग्यारहवें बिहार दिवस का थीम अगर हम बात करें, देखिए बिहार दिवस पहले मनाया जाता है, ध्यान रख लीजिए बाईस मार्च को, ठीक है, ध्यान रखिएगा, है ना। और एक सौ ग्यारहवां मना है और इसमें जो इसका थीम था वो था देखिए युवा शक्ति। क्या था इसका थीम? युवा शक्ति। तो ऑप्शन में है ही नहीं, तो हमारा क्या हो जाएगा, ई हो जाएगा, ठीक है। 140 राज्य का पहला सरकारी शॉपिंग मॉल कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये स्थापित किया गया है पटना में। 141 देखते हैं, इस समीकरण को सॉल्व करना है, माइनस चौंतीस हो जाएगा। 142 यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो रिक्त स्थान है क्वेश्चन मार्क, इसके जगह पे क्या आएगा? तो इस क्वेश्चन मार्क के जगह पे अगर हम बात कर लें, देखिएगा क्या हो जाएगा, 74 आ जाएगा, ठीक है। बना लीजिएगा ज़रूर से ज़रूर आप लोग इसको। एक सौ तैंतालीस देखिए, किसी आयत का परिमाप 50 मीटर है, यदि उसकी लंबाई चौड़ाई से 13 मीटर अधिक हो तो उसका क्षेत्रफल कितना होगा? क्षेत्रफल देखिएगा 114 मीटर स्क्वायर हो जाएगा। 144 यदि एक पार्टी में प्रत्येक व्यक्ति सभी व्यक-, उपस्थित व्यक्तियों से हाथ मिलाता है, यदि कुल हैंडशेक छियासठ हुए तो पार्टी में कितने व्यक्ति हैं? पार्टी में देखिए व्यक्तियों की बात कर ले तो 12 हो जाएंगे। 145 किसी घड़ी में दो बजकर बीस मिनट पर कितना डिग्री का कोण बनेगा? दो बजकर बीस मिनट में जो है <clears throat> जो कोण बनेगा है ना, वो देखिए 740 डिग्री का कोण बनेगा, ठीक है, माफ़ कीजिएगा 840 डिग्री का कोण बनेगा। चलिए 146, विषम को यहाँ पे पहचानना है, तो विषम जो है देखिए यहाँ पे उनचास हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम लोग एक सौ सैंतालीस, आशा और लता की वर्तमान आयु फाइव इस टू सिक्स है, यदि उनकी आयु छः साल का अंतर है तो पाँच वर्ष बाद लता की आयु क्या होगी? तो पाँच वर्ष बाद लता की आयु जो है अगर हम लोग बात कर लें तो फोर्टी वन ईयर्स हो जाएगी। वन फोर्टी एट इस समीकरण को जरूर सॉल्व करिएगा, इसका देखिए सही जो हमारा आंसर हो जाएगा ना, ठीक है, सत्ताईस हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, ए करेक्ट होगा सत्ताईस। एक सौ उनचास देखिएगा, गॉन को वन एल पी बी लिखा जाता है कोड में, तो सी आर आई बी को क्या लिखेंगे? तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे भाई, देखिएगा ई यू के वाई लिखेंगे। पचास हमारा आखिरी सवाल है आज का। हॉकी खेलने के लिए उन्नीस लड़के आए, उनमें से ग्यारह हॉकी की कमीज पहने हुए थे, चौदह हॉकी की पैंट पहने हुए थे, एक भी लड़का नहीं है जिसमें कमीज या पैंट ना पहनी हो, पूरी वर्दी पहने लड़कों की संख्या बतानी है। तो भाई देखिए टोटल छः लड़के इसमें पूरी वर्दी पहन के आए थे। तो दोस्तों ये देखिए हमारा आज का जो सेट एक था खान ग्लोबल रिसर्च सेंटर का उनहत्तरवीं bpsc के लिए, इसको हमने कर लिया कंप्लीट। कमेंट करके अपने स्कोर जरूर आप लोग शेयर करिएगा, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को भी शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।